नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ कावेंद्र चौहान और आप देख रहे हैं har khabar paini nazar. आइए रुक कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की खास खबरों की ओर। ललितपुर में देशी शराब की दुकान में जमकर तोड़फोड़ की गई। शराब की दुकान के स्थानांतरण को लेकर करनी सेना व स्थानीय महिलाओं द्वारा यह विरोध प्रदर्शन किया गया। पूरा मामला खिरकापुर का है, जहाँ महिलाओं ने शराब की दुकान पर पत्थरों से तोड़फोड़ की है। वहीं पुलिस की भी स्थानीय लोगों और करनी सेना के साथ नोकझोंक हुई। आबकारी विभाग की टीम और पुलिस ने दुकान को स्थानांतरित करने का आश्वासन दिया है। बुलंदशहर में पुरानी रंजिश को लेकर एक ही परिवार के लोगों पर हमलावरों ने अंधाधुंध फायरिंग की। बुलंदशहर के ककोड़ कोतवाली क्षेत्र के धनौरा गाँव में हुए इस पूरे गोलीकांड में गनर समेत चार लोगों की गोली लगने से घायल बताए गए हैं। घायलों को Noida और बुलंदशहर के अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। वहीं घायलों का हालचाल लेने के लिए बुलंदशहर एसएसपी Noida के कैलाश हॉस्पिटल के लिए रवाना हो चुके हैं। प्रतापगढ़ में बिजली विभाग में कनेक्शन के नाम पर अवैध वसूली का मामला सामने आया है। यहाँ एक पीड़ित सुविधा शुल्क देने के बावजूद बीते छह माह से रसीद के लिए विभाग के चक्कर लगा रहा है। पीड़ित ने बताया कि प्रतापगढ़ के रूपापुर उपकेंद्र में सौभाग्य योजना के निःशुल्क कनेक्शन के लिए विभागीय कर्मचारी ने पांच हजार रुपए की घूस ली थी। जब वो इसकी रसीद मांगने पहुंचा तो एक बार फिर उससे पंद्रह सौ रुपए की रिश्वत मांगी गई। वहीं आरोपी लाइनमैन का कहना है कि उसने एसएसओ को पैंतालीस सौ रुपए दिए हैं। अब सवाल उठता है कि ऐसे रिश्वतखोर कर्मचारियों पर कार्रवाई कब होगी। बदायूं के मोहल्ला लालपुल के रहने वाले छात्र ने होली की पार्टी के लिए रुपए नहीं दिए तो दबंग छात्रों ने कॉलेज गेट के बाहर बेल्टों से उसकी जमकर पिटाई कर दी। वहीं पुलिस से शिकायत के बाद अभी अभी तक पूरे मामले पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। पीड़ित छात्र सचिन जोशी ने बताया कि स्कूल के कुछ छात्र उससे होली की पार्टी के लिए रुपए मांग रहे थे। जब उसने रुपए देने से इंकार किया तो दस बारह छात्रों ने उसकी एसके इंटर कॉलेज गेट पर बेल्टों से जमकर पिटाई कर दी और पिटाई करने के बाद वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। बदायूं का स्वास्थ्य विभाग एंटी रेबीज वैक्सीन लगाने के लिए मरीजों से खुलेआम रिश्वत ले रहा है। सरकारी अस्पतालों में एआरवी की कालाबाजारी जमकर हो रही है, जिसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। ये वीडियो सहसवान सीएचसी का बताया जा रहा है। इस वीडियो में दो सौ रुपए एंटी रेबीज इंजेक्शन लगवाने के नाम पर लिए जा रहे हैं। वीडियो में एक कर्मचारी द्वारा सौ और चीफ फार्मासिस्ट द्वारा सौ रुपए लिए जाते हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों की तरफ से अभी तक दोषियों पर कोई कार्रवाई नहीं की गई है। पीलीभीत में अखिल भारतीय कवि सम्मेलन का आयोजन किया गया। माधो टांडा इलाके के गोमती उद्वहन स्थल पर आयोजित इस कवि सम्मेलन में मुख्य अतिथि के तौर पर उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री मनीष गुप्ता व पूरनपुर विधायक बाबूराम पासवान मौजूद रहे। इस कवि सम्मेलन में करीब पंद्रह कवियों ने प्रतिभाग किया है। चित्रकूट में राजापुर थाना क्षेत्र के खोपा गाँव में जहरीली शराब पीने से दो लोगों की मौत हो गई, जबकि चार लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हालत गंभीर होने के चलते चारों को राजापुर से प्रयागराज रेफर किया गया है। जानकारी मिलते ही संबंधित थाने की पुलिस मौके पर पहुँची और मामले की छानबीन में जुट गई है।
आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज बुलंदशहर आजाद समाज पार्टी के मेरठ मंडल प्रभारी धर्मेंद्र गौतम के देहांत के बाद शोकाकुल परिवार के साथ सांत्वना देने पहुंचे थे। बुलंदशहर में मीडिया ने आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर सवाल किए, जिसमें उन्होंने बताया कि पार्टी का नेतृत्व अगर उन्हें बुलंदशहर से लड़ाने का इच्छुक होगा तो वह बुलंदशहर से चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उनका चुनाव लड़ने का निर्णय पार्टी का शीर्ष नेतृत्व ही तय करेगा। और चंद्रशेखर ने बुलंदशहर की भूमि को अपनी कर्मभूमि बताते हुए कहा कि जैसे सपा के लिए सैफई और योगी जी के लिए गोरखपुर कर्मभूमि है, इसी तरीके से बुलंदशहर को मैं अपनी कर्मभूमि मानता हूं। संभल के रजपुरा पहुंचे भाजपा प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह ने भाजपा सरकार के चार वर्ष पूर्ण होने पर आयोजित ग्राम चौपाल में सरकार की जन कल्याणकारी योजनाएं गिनाई, जहां भाजपाइयों ने उनका फूल माला पहनाकर स्वागत सम्मान किया। इस दौरान उनके साथ भाजपा के क्षेत्रीय अध्यक्ष मोहित बेनीवाल और राज्य मंत्री गुलाब देवी भी मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि प्रदेश में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में प्रदेश के विकास की नई इबारत लिखी गई है। प्रदेश सरकार ने सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा, सड़क, पानी जैसे मुद्दों पर कार्य किया है। इसके साथ साथ किसान, मजदूर, बेरोजगार, महिलाओं के कल्याण की कई योजनाएं बनाई और उन पर अमल किया गया है। गोरखपुर में वीआईपी ड्यूटी में आए महराजगंज के इंस्पेक्टर ने होटल में वेटर के साथ अप्राकृतिक दुष्कर्म की कोशिश की। लड़की की डिमांड ना पूरी होने पर वेटर को कमरे में बंद कर उसके साथ गलत हरकत कर दी। मैनेजर की सूचना पर देर रात होटल में पहुंची गोरखपुर की कोतवाली पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के दौरान उसने पुलिस के साथ भी खूब हंगामा किया। मामला कोतवाली थाना के गंगेज तिराहे के पास स्थित एक होटल का बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि इंस्पेक्टर नशे में धुत था। पुलिस ने आरोपी इंस्पेक्टर का मेडिकल कराने के साथ ही पीड़ित वेटर की शिकायत पर उसके खिलाफ संगीन धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। वहीं इस मामले में सीओ कोतवाली बीपी सिंह ने बताया कि वेटर की शिकायत पर महाराजगंज जिले में क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर विनोद यादव को गिरफ्तार किया गया है। केस दर्ज करने के साथ ही मामले की छानबीन की जा रही है। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिएगा Newz World India के साथ। धन्यवाद।